पैसा तो दुनिया में बहुत लोगों के पास है लेकिन कम ही लोग है जो दूसरों की भलाई के बारे में सोचते हैं ऐसे ही है नार्वे के करोड़ पती कजेल इंजराक कभी सिर्फ अपने बारे में सोचने वाले का जेल में एक फिल्मी बदलाव आया है नार्वे के करोड़ पती कजेल इंजराक किसी जमाने में निर्दई बिजनेसमैन के नाम से जाने जाते थे आफशोर ड्रिलिंग और शिपिंग कमपनीज से उन्होंने खूब पैसे कमाए उन्होंने समुद्र और प्रकृति को पूरी तरह से नजर अंदाज किया अब खजल की सोच बदल गई है खजल ने अब समुद्र में फिंग की जा रहे प्लास्टिक की सफाई का जिम्मा उठा लिया है खजल एक याच बनाने के लिए 2.7 बिलियन डॉलर दान करने वाले है इस योट के द्वारा समुद्र से प्लास्टिक की सफाई की जाएगी खजल 596 फुट का याच बनाना चाहते है इसका नाम रेव रखा जाएगा रेव से समुद्र से रोजाना पांच टर्न प्लास्टिक साफ किया जाएगा ये इतना बड़ा होगा कि इसमें आराम से सफर भी किया जा सकेगा खजल किसी जमाने में एक आम मच हुआ रहे थे समुद्र में इतना कुछ दिया है और अब वक्त है समुद्र के लिए कुछ करने का एलन मैकरफट फाउंडेशन के अनुसार समुद्र में अब तक 5 ट्रिलियन प्लास्टिक फिंक आ जा चुका है रह्व में 60 वेग्यानिकों के साथ 40 क्रू मेंबर के लिए जगय होगी इसे दुनिया के सबसे बड़े याच होने का खिताब भी मिल सकता है